Welcome back to my YouTube channel. बच्चों, आज हम लोग circle चैप्टर का 10.2 का जो सवाल कर रहे थे उसका रिमेनिंग दो प्रॉब्लम अपने आप को बचा हुआ था, उस दोनों क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, क्वेश्चन नंबर 12 एंड 13। इसलिए आपने हेडिंग देखा होगा NCERT exercise 10.2 question number 12 और 13। क्वेश्चन नंबर पहले 12 करेंगे बच्चे और फिर क्वेश्चन नंबर 13 करेंगे। ठीक है बच्चे, आप कॉपी पेन लेके तैयार हो जाए, हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 12। देखिए क्वेश्चन नंबर 12 में क्वेश्चन वाला हमको क्या बोला कि एक ट्रायंगल है, एबीसी एक क्या है, ट्रायंगल है, और ट्रायंगल के अंदर एक circle है। कहने का मतलब अगर इसी को वर्ड में लिखा होगा क्वेश्चन वाला तो क्या लिखा होगा, a triangle circumscribes a circle. Triangle, in a triangle a circle is inscribed. एक ट्रायंगल के अंदर circle इंस्क्राइब्ड है, एक ट्रायंगल के अंदर circle क्या है, इंस्क्राइब्ड है, या एक circle के बाहर, एक circle के बाहर एक ट्रायंगल है। इंस्क्राइब्ड का मतलब इनसाइड, सर्कमस्क्राइब्ड का मतलब बाहर, ये बता चुके थे आपको। इस सवाल में क्या बोला कि तीन साइड ट्रायंगल का एबीसी है जो कि circle के, ट्रायंगल जो है circle के बाहर है। उसके बाद तीनों साइड जो है आपका वो circle का क्या है, टेंजेंट का काम कर रहा है, जिसका पॉइंट ऑफ कंटेक्ट एक का दिया हुआ ई। इस पॉइंट का पॉइंट ऑफ कंटेक्ट को मान लीजिए आप ई, डी, ई और इसको मान लीजिए एफ। ठीक है, तो हम लोग अब इसमें देखिए कंसेप्ट क्या लगाएंगे बच्चे, <coughs> हमको निकालना ए बी साइड है और ए सी साइड है, किसका लेंथ निकालना है, ए बी साइड का और ए सी साइड का। तो आप एक बात बताइए, अभी आप इस सबको भूल जाइए, बी एक एक्सटर्नल पॉइंट है, बी एक एक्सटर्नल पॉइंट है, वहां से बी डी टेंजेंट है और वहां से बी एफ टेंजेंट है। Length of tangent drawn from an external point to a circle are equal in length. अगर ये 6 सेंटीमीटर है तो ये भी क्या होगा आपका 6 सेंटीमीटर। उसी तरह से सी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहां से सी डी टेंजेंट है और सी ई टेंजेंट है, दोनों टेंजेंट का लेंथ तो बच्चा इक्वल ही होगा ना। अगर ये 8 सेंटीमीटर है तो बोलो ये भी 8 सेंटीमीटर होगा। उसी तरीका से, सेम तरीका से एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहां से ए एफ और ए ई दो टेंजेंट है, दोनों टेंजेंट का लेंथ इक्वल होगा। इस बार हमको पता ही नहीं है कि ये क्या होगा। हमको एक्स तो बहुत अच्छा लगता है, आपको अगर वाई अच्छा लगता है तो आप वाई मान लिए, या सोहन को अगर जेड अच्छा लगता है तो सोहन जेड मानेगा, कोई दिक्कत नहीं, हम इसको एक्स मान लेते हैं। ए एफ का लेंथ क्या हो गया, एक्स। अगर ए एफ एक्स होगा तो ए ई भी क्या होगा, एक्स होगा, कोई दिक्कत नहीं है। सॉल्यूशन में हम लोग क्या लिखेंगे बच्चे, हम लोग को साइड निकालना था क्लियरली, किसका लेंथ बराबर होगा, बी डी का लेंथ किसके बराबर होगा, बी डी का लेंथ बी एफ के बराबर होगा। उसी तरह से सी डी का लेंथ किसके बराबर होगा, सी ई के बराबर होगा। और ए एफ का लेंथ किसके बराबर होगा, ए ई के बराबर होगा। इसको हमने एक्स माना, ये क्या है आपका सी डी और सी ई 8 हो गया, और ये क्या है बी डी और बी एफ 6 हो गया सेंटीमीटर। ये दोनों कहाँ से आया सब, length of tangent drawn from an external point to a circle. Length, length of tangent direct लिख देते हैं, लेंथ ऑफ टेंजेंट।
From an external point, from an external point, किसी एक्सटर्नल पॉइंट से length of tangent, external point से, ठीक है ये बच्चे, यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब देखिए अब मेरा टारगेट, हम आपको पहले भी बोले थे सवाल में आपका टारगेट हिट होना चाहिए। अब मेरा टारगेट क्या है, अब मेरा टारगेट है सर अगर हमको एक्स मिल जाए, अगर हमको एक्स मिल जाए तो हमको ए बी का लेंथ मिल जाएगा और ए सी का लेंथ मिल जाएगा। तो मेरा काम क्या है बच्चा, मेरा काम है सर एक्स निकाल दीजिए ना आप हमको, एक्स बताने, एक्स निकालने के लिए आप कंसेप्ट बता दीजिए, तो हम लोग को एक्स निकालना पड़ेगा। अब सो अब देखिए बी सी साइड का लेंथ कितना हो गया, बी सी साइड का लेंथ आठ छः चौदह हो गया। आ जाइए ए बी साइड के लेंथ पे, ए बी साइड का लेंथ कितना हो गया, छः प्लस एक्स हो गया, और ए सी साइड का लेंथ कितना हो गया, आठ प्लस एक्स हो गया। अब एक बात बताइए, अगर हम पूछे मोनू तुमसे पूछें कि ये ट्रायंगल ए बी सी कैसा ट्रायंगल है, तो आप बताओ कैसा ट्रायंगल है। सर इसमें देख रहे हैं कि ए बी चौदह है, ए बी छः प्लस एक्स है, ए सी आठ प्लस एक्स है। एक्स का वैल्यू क्या होगा हमको पता नहीं है, थोड़ा देर के लिए मान लेते हैं एक्स का वैल्यू दो होगा, इसका लेंथ हो जाएगा आठ, इसका लेंथ दस, इसका लेंथ चौदह। ट्रायंगल का तीनों साइड का लेंथ तो सर अलग अलग आएगा। एक्स का आप कुछ भी वैल्यू रखिए ना सर यहाँ पे, ट्रायंगल का तीनों साइड का लेंथ अलग अलग आएगा। बाबू अगर ट्रायंगल का तीनों साइड का लेंथ अलग अलग आएगा तो बता दो ना ये कैसा ट्रायंगल होगा। सर ये ट्रायंगल तो स्केलन ट्रायंगल हो गया। इसका मतलब clearly triangle A B C is what? A scalene triangle. A scalene triangle. For any value of x, for any value of x, we find that the length of all three side AB, BC and AC are different. So we conclude that the triangle ABC is a scalene triangle. Okay बच्चे, ठीक है बच्चे। अब देखिए इस टाइप का सवाल एग्जाम में आता है। यहाँ पे देखिए इस ये एक सवाल हम आपको बता रहे हैं, इसमें आप लॉट ऑफ सवाल बना सकते हैं। किस टाइप का, अगर ट्रायंगल के अंदर circle हो, इस टाइप का बहुत सारा सवाल पड़ा है। अगर ट्रायंगल के अंदर circle हो तो हमको ट्रायंगल का साइड निकालने के लिए कंसेप्ट लगाना है, बहुत सारा सवाल पड़ा है। या तो वो ट्रायंगल स्केलेन हो सकता है, या तो वो ट्रायंगल राइट एंगल हो सकता है, या तो वो ट्रायंगल आइसोसेलेस हो सकता है, या तो वो ट्रायंगल इक्विलेटरल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कंसेप्ट सेम लगेगा। कंसेप्ट क्या लगेगा बच्चा, हम लोग एरिया को इक्वेट करेंगे। किसको इक्वेट करेंगे, एरिया को। इस circle का सेंटर होगा ओ, इस circle का सेंटर ओ होगा। इस ओ से जो है इस सबको ज्वाइन कर दीजिए, इसको ज्वाइन कर दीजिए। ऐसा ही कंसेप्ट बनेगा, ऐसा ही कंसेप्ट हर सवाल में लगेगा बच्चे, ऐसा ही कंसेप्ट हर सवाल में लगेगा। इस ओ सेंटर से, इस ओ सेंटर से हम लोग तीनों वर्टेक्स ऑफ ट्रायंगल को ज्वाइन करेंगे। हर सवाल में यही करेंगे कि सेंटर ओ से तीनों वर्टेक्स एबीसी को ज्वाइन करेंगे। उसके बाद हम लोग पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे रेडियस का कंसेप्ट लगाएंगे। ये पॉइंट ऑफ कंटेक्ट रेडियस 90 हो जाएगा, ये रेडियस हो गया, ठीक है। उसी तरह से ये पॉइंट ऑफ कंटेक्ट ओ से ई रेडियस हो गया, ये 90 हो जाएगा यहाँ पे, थ्योरम से टेंजेंट है पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे 90। उसी तरह से ओ एफ रेडियस हो जाएगा, पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे 90 डिग्री हो जाएगा यहाँ भी। और क्वेश्चन वाला हमको सवाल में रेडियस साइज दिया ही होगा, circle का रेडियस कितना है, तो circle का रेडियस जो है, circle का रेडियस 4 सेंटीमीटर क्वेश्चन वाला हमको दिया। इसका मतलब ये भी आपका 4 है, ये भी 4 है और ये भी क्या है, 4 है। circle का रेडियस क्या है, 4 दिया हुआ। हर सवाल में यही करेंगे। अब एरिया इक्वेट कैसे करेंगे बाबू मोनू, इस ट्रायंगल एबीसी ट्रायंगल का एरिया तीन अलग अलग पार्ट में निकलेगा, एक एओबी ट्रायंगल का एरिया, एक बीओसी ट्रायंगल का एरिया और एक एओसी ट्रायंगल का एरिया। फोटो को देखिए ना, एकदम कातिलाना निगाह से देखिए फोटो। अगर AOB triangle plus BOC triangle और एओसी ट्रायंगल को जोड़ देंगे ना तो बड़का ट्रायंगल एबीसी ट्रायंगल का एरिया आएगा। मतलब क्या, ट्रायंगल एबीसी का एरिया कैसे निकालेंगे, इस तीनों छोटा छोटा ट्रायंगल को अगर जोड़ेंगे तो बड़ा ट्रायंगल बनेगा, दोनों का एरिया इक्वेट करेंगे। इस छोटा छोटा ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालेंगे, देखिए छोटकू ट्रायंगल बीओसी ट्रायंगल और ये छोटकू ट्रायंगल एओसी ट्रायंगल और ये छोटकू ट्रायंगल एओबी ट्रायंगल, सब एक राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा है, one by two base into height. जैसे ट्रायंगल का एरिया निकालते हैं हम लोग, ट्रायंगल का area one by two base into height, one by two base और height, one by two base और height, one by two base और हाइट ओ एफ, सबका हाइट तो सेम है, सबका हाइट सेम है जो किसके बराबर है बाबू, रेडियस के बराबर है। आ, बड़ा ट्रायंगल एबीसी कैसा ट्रायंगल है, स्केलेन, और स्केलेन ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालते हैं, वही हीरोन्स फॉर्मूला, ऋतिक रोशन वाला हीरोन्स फॉर्मूला है ना, हीरोन्स फॉर्मूला लगा के हम लोग निकालते हैं स्केलेन ट्रायंगल का एरिया। क्या कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग क्या किए यहाँ पे, 9 ज्वाइन कर दिए, किसको ज्वाइन कर दिए बाबू, join O A, O B and O C. Also O F किस पे परपेंडिकुलर होगा, थ्योरम से ए बी पे परपेंडिकुलर होगा, और ओ डी किस पे परपेंडिकुलर होगा, ओ डी बी सी पे परपेंडिकुलर होगा, एंड ओ ई किस पे परपेंडिकुलर होगा, ओ ई परपेंडिकुलर होगा आपका किस पे, ए सी पे। ये सब कहाँ से आएगा, बाय थ्योरम से। यहां तक में कोई दिक्कत है क्या सोनू, बताओ? कोई दिक्कत नहीं है सर। अब मेरा काम एक्स निकालने के लिए हम लोग क्या कंसेप्ट लगाएंगे, लिखेंगे नौ area of triangle A B C, area triangle A B C किस किस ट्रायंगल के एरिया के बराबर होगा, area triangle A O B, short में इसे लिख सकते हैं, area of triangle A O B के area triangle A O B plus area triangle B O C plus area triangle, कौन सा triangle, A O C, area triangle A O C, तीनों ट्रायंगल का एरिया के सम के बराबर ये एरिया लगाना पड़ेगा। ठीक है बच्चे, तीनों ट्रायंगल का एरिया इसके सम के बराबर हो। एबीसी ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालेंगे हम लोग, हीरोन्स फॉर्मूला से। तो हीरोन्स फॉर्मूला क्या होता है पता ही है, हीरोन्स फॉर्मूला अंडर रूट होता है S into S minus A, S minus B, S minus C. S क्या होता है बाबू, एस जो है ना सर पेरीमीटर का आधा होता है, इसका मतलब सेमी पेरीमीटर होता है। तो यहाँ पे एस क्या होगा, सेमी पेरीमीटर। तो सेमी पेरीमीटर का मतलब क्या हुआ, पेरीमीटर का आधा। अब पेरीमीटर का क्या मतलब हुआ, पेरीमीटर का मतलब हुआ किसी भी फिगर का टोटल बाउंड्री का सम। तो ट्रायंगल का पेरीमीटर का मतलब क्या हुआ, तीनों साइड का जोड़। तो तीनों साइड देखिए क्या क्या है, तीनों साइड आपको यहाँ देख लीजिए, बीसी है, ए बी है और ए सी है। तो इसको जोड़िए, छः प्लस एक्स, आठ प्लस एक्स प्लस चौदह, है ना। छः प्लस एक्स एक साइड है, आठ प्लस एक्स एक साइड है, चौदह एक साइड है। तीनों साइड को जोड़ दिए, आधा करेंगे तभी तो सेमी पेरीमीटर निकलेगा, आधा कर देंगे। अब आप एक बार देखिए, आठ और छः क्या हो गया, चौदह, आठ छः क्या हो गया, चौदह, और चौदह प्लस चौदह क्या गो चौदह, दो गो चौदह, एक्स प्लस एक्स क्या गो एक्स, दो गो एक्स, दोनों से दो कॉमन कर लीजिए तो क्या बचेगा, एक्स प्लस चौदह, बट्टे में क्या है, टू है, बट्टे में क्या है, टू है। तो देखिए आठ प्लस छः चौदह हुआ, यहाँ भी चौदह है, तो दो गो चौदह है, एक कॉमन, दो कॉमन कर लिए, एक्स प्लस एक्स क्या होगा, दो गो एक्स, एक कॉमन कर लिए, बेचारा टू से टू शहीद हो जाएगा। तो सेमी पेरीमीटर का लेंथ क्या आ गया, x plus fourteen, x plus fourteen is the length of semi perimeter. अब क्या करेंगे, सेमी पेरीमीटर में एक बार एक साइड को घटाएंगे, फिर एक बार सेमी पेरीमीटर में दूसरा साइड को घटाएंगे, फिर सेमी पेरीमीटर में तीसरा साइड को घटाएंगे, अंडर रूट एस लगा के एरिया को इक्वेट कर देंगे। यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। नौ, इस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालेंगे, area triangle ABC, S, S का काम कौन कर रहा है सर, एस का काम कर रहा है sir x plus fourteen multiplied by S minus A, S minus A, S में से किसी एक को घटा दीजिए, एस में से एक बार किसको घटा दीजिए, फोर्टीन को घटा दीजिए। देखिएगा सो बोर्ड पे देखिएगा रामू जी, बोर्ड पे देखिएगा, एस क्या है, एक्स प्लस फोर्टीन, उसमें से एक बार किसको घटा दीजिए, बीसी को घटा दीजिए। जैसे इसमें से फोर्टीन को घटाइएगा तो फोर्टीन फोर्टीन खत्म, बचेगा एक्स मल्टीप्लाई। अब इस बार एस में से किसको घटा दीजिए, इस साइड को घटा दीजिए, तो एक्स प्लस चौदह में किसको घटाइएगा, एक्स प्लस छः को। देखिए एक्स प्लस फोर्टीन है ना भाई यहाँ पे, उसमें किसको घटाने वाले हैं, एक्स प्लस छः को। जब घटाएंगे तो एक्स एक्स तो कट जाएगा, अब फोर्टीन में सिक्स घट के कितना दे देगा, आठ। फिर उसके बाद एक्स प्लस फोर्टीन में अब किसको घटाएंगे, एट प्लस एक्स, तो एक्स एक्स तो कट जाएगा, तो फोर्टीन में घट जाएगा आठ, तो क्या बचेगा, सिक्स। ये डायरेक्ट हम लोग फॉर्मूला लगा दिए एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी, कहाँ से, इसी को बोलते हैं भाई हम लोग हीरोन्स फॉर्मूला। हीरोन्स फॉर्मूला क्या बोलते हैं रामू, हीरोन्स फॉर्मूला बोलते हैं सर, बराबर। अब देखिए ये तीनों ट्रायंगल को देखिए, यही ट्रायंगल को देखिए, ए ओ बी ट्रायंगल को देखिए, बी ओ सी ट्रायंगल को देखिए और ए ओ सी ट्रायंगल का area one by two base into height, one by two A O B, A O B कहाँ गया रामू, ए ओ बी, तो बेस उसका कौन है, ए बी बेस है, और हाइट कौन है सर, तो हाइट उसका क्या है सर, रेडियस है। प्लस बी ओ सी देखिए, B O C triangle one by two base, base का काम कौन कर रहा है सर, बी सी, और हाइट का काम कौन कर रहा है, रेडियस कर रहा है, बहुत बढ़िया। ए ओ सी ट्रायंगल को देखिए one by two base, A O C triangle का बेस कौन है, ए सी बेस है, उसका वैल्यू कितना है, ए सी लिख दीजिए, अब प्लस मल्टीप्लाई हाइट का काम कौन कर रहा है, रेडियस। हाइट का काम कौन कर रहा है, रेडियस। यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है बच्चे, तो एक बार ऊपर वाला पॉइंट को हम लोग मिटा देते हैं, इस पॉइंट को मिटा देते हैं। देखिए सवाल को कैरी करेंगे, थोड़ा सा कैलकुलेशन को उड़ाएंगे तो सवाल भी उड़ना शुरू कर देगा। जैसे जैसे देखिए कोई भी सवाल को अगर आप बनाते हैं ना भैया, तो सवाल के कैलकुलेशन को देखिए, मैथ में तो 50% सवाल में कैलकुलेशंस होता है। अगर आपका कैलकुलेशन है ना तगड़ा तो आपका मैथ हो जाएगा तगड़ा, नहीं तो पहले कैलकुलेशन पे थोड़ा बहुत आपको मेहनत करना पड़ेगा बच्चे, घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग कैलकुलेशन को साथ साथ में सुधारेंगे, आपको मैं उम्मीद दिलाता हूँ आपका कैलकुलेशन भी अच्छा होगा और आप मैथ्स में बेताज बादशाह बन के सामने आएंगे, निखर के आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से कैरी करिए, ये देखिए ये क्या होगा, आठ गुना छः अड़तालीस एक्स, अड़तालीस x multiplied by x plus fourteen का अंडर रूट बराबर। अब यहाँ पे देखिए तो कातिलाना निगाह से देखिएगा थोड़ा इसको, वन बाई टू आर यहाँ भी है, वन बाई टू आर यहाँ भी है, वन बाई टू आर यहाँ भी है, पूरे से one by two into R common कर लिए, और आर कितना दिया हुआ था फिगर में, चार। अब बच क्या गया यहाँ पे, बच गया यहाँ पे A B plus B C plus A C, मतलब ये पेरीमीटर हो गया। इसका वैल्यू हम लोग अभी तुरंत निकाले हैं, यही तो है पेरीमीटर ऊपर वाला। तो ये क्या हो गया देखिए, under root forty eight x into x plus fourteen हो गया बालक, बराबर इसको कटा दीजिए दो बार में तो दो हो जाएगा, दो इंटू। अब यहाँ देखिए A B plus B C plus A C is only what is the perimeter, and perimeter is what, two into x plus fourteen. अभी तुरंत निकाले हैं टू इंटू एक्स प्लस फोर्टीन, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, टू टू जा फोर इंटू एक्स प्लस फोर्टीन, अब बराबर अंडर रूट में जो है आपका forty eight x into x plus fourteen. यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। अब इधर एक तरफ रूट है, एक तरफ बिना रूट है, तो क्या करेंगे, जब रूट है एक तरफ रूट नहीं है तो दोनों तरफ रूट हटाने के लिए क्या करते हैं रामू सर, रूट हटाने के लिए आप सबसे बेस्ट तरीका आप बताए हैं, स्क्वायरिंग कर दीजिए। दोनों तरफ क्या कर दिए, squaring both side, squaring both side we get. जैसे ही आप स्क्वायरिंग करिएगा इसका रूट तो हट जाएगा, तो ये forty eight x into x plus fourteen हो जाएगा। अब बराबर इसका स्क्वायरिंग करिएगा, चार का स्क्वायर कितना होगा सोलह, एक्स प्लस फोर्टीन का स्क्वायर क्या होगा, एक्स प्लस फोर्टीन का पावर दो। यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पावर दो है, यहाँ पावर एक है, ये पूरा बक्सा इससे एक पावर कट जाएगा। यहाँ दो गो है एक्स प्लस फोर्टीन, यहाँ पे एक्स प्लस फोर्टीन क्या गो है, दो गो है, एक गो कट जाएगा। इधर सोलह तिया अड़तालीस कट जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा थ्री एक्स, यहाँ क्या बचेगा एक्स प्लस फोर्टीन। एक एक्स को इधर लेकर आके घटा दीजिएगा, यहाँ बचेगा दो एक्स, यहाँ बचेगा fourteen. It imply that x का वैल्यू कितना आ गया सेवन।
एक्स का वैल्यू क्या आ गया रामू, सेवन। एक्स का वैल्यू क्या आ गया, सेवन। देखिए कुछ भी नहीं किया, स्क्वायरिंग जैसे ही किए तो ये तो यही आ जाएगा। इसका स्क्वायरिंग करिएगा तो चार का स्क्वायर सोलह, एक्स प्लस फोर्टीन का पावर दो, पावर दो है, यहाँ पे सेम चीज़ है, एक पावर कट गया, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, यहाँ थ्री एक्स बचा, यहाँ एक्स प्लस फोर्टीन बचा, सॉल्व किए, एक्स का वैल्यू आ गया सेवन। तो हमको लेंथ निकालना था ए बी, तो आप फिगर में देखिए ए बी का लेंथ कितना है, ए बी का लेंथ है सर एक्स प्लस छः, एक्स का वैल्यू कितना आया सात प्लस छः, बोले तो थर्टीन सेंटीमीटर ए बी हो गया। एंड सर ए सी का वैल्यू कितना है एक्स प्लस एट, एक्स का वैल्यू अभी तुरंत निकाले हैं सेवन प्लस एट, तो ये कितना हो गया fifteen centimetre. So sides of triangle are, sides of triangle A B C are क्या, तेरह, चौदह एंड पंद्रह सेंटीमीटर। इस ट्रायंगल का साइड क्या होगा रामू, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन सेंटीमीटर। ये काफ़ी अच्छा और आसान सवाल है और एग्जाम में भी ये वीवीआई सवाल है। इस सवाल में बच्चे यही कंसेप्ट लगेगा, लेंथ ऑफ टेंजेंट इक्वल करेंगे, एक अननोन को एक्स मानेंगे और तीनों पार्ट में ट्रायंगल को बांट देंगे, ट्रायंगल का एरिया को इक्वेट करेंगे, इधर वाला area one by two base into height से निकालेंगे, इधर ये अगर ये स्केलन ट्रायंगल है तो स्केलन ट्रायंगल से एरिया निकाले, अगर ये इक्विलेटरल होता तो इक्विलेटरल का फॉर्मूला लगाते, अगर ये आइसोसेलस होता तो आइसोसेलस का लगाते, और अगर ये तुम्हारा राइट एंगल ट्रायंगल होता तो राइट एंगल ट्रायंगल का फॉर्मूला लगा के इधर एरिया निकालते, इधर one by two base into area निकालते, दोनों एरिया से कैलकुलेट करते तो हमको अननोन जो हमारा एक्स है वो आ जाएगा। इस टाइप के सवाल में ये बेस्ट कंसेप्ट है, आपको इसको लगाना है, जो कि सवाल में टेंजेंट का भी लेंथ लग गया, length of tangent external point, और एरिया को भी इक्वेट कर दिए। किसी भी ट्रायंगल का एरिया को छोटा छोटा पार्ट में, तीन पार्ट में, एक इधर वाला पार्ट था, एक इधर वाला पार्ट था, एक नीचे वाला पार्ट था, this, this and this, which is equal to the whole triangle ABC, and here whole triangle ABC is what? Scalene triangle. So we apply Heron's formula and each triangle area is 1 by 2 base into height, and on solving we get the value of unknown x is 7. So the side of triangle are 13, 14 and 15 centimeter. That's enough for this question. Now we are proceeding for the question number 13, which is also important for the CBSE board exam. Let's start question number 13. Question number 13 देखिए क्या कर रहा है कि prove that opposite sides of a quadrilateral circumscribing a circle, circumscribing a circle subtend supplementary angle at the center. तो हम लोग को एक क्वाड्रिलेटरल है, जो क्वाड्रिलेटरल है उस वो circle के क्या है, बाहर है। देखिए prove that the opposite sides of a quadrilateral, quadrilateral क्या है, सर्कमस्क्राइब कर रहा है किसको, circle को, मतलब क्वाड्रिलेटरल क्या है, बाहर है, उसके अंदर क्या है, circle है, उसके अंदर क्या है, circle है। ये क्वाड्रिलेटरल है, इसके अंदर क्या है, circle है, ताकि वो इसको टच करके सारे साइड टेंजेंट बना रहा है। यही क्वेश्चन वाला दिया हुआ बच्चे, क्वेश्चन वाला देखिए क्या दिया हुआ है, prove that opposite sides of a quadrilateral, quadrilateral circumscribing, मतलब क्वाड्रिलेटरल क्या है, बाहर है, किसके, circle के, subtend supplementary angle at the centre, मतलब इस क्वाड्रिलेटरल के द्वारा जो यहाँ सेंटर पे एंगल बनेगा ये circle का सेंटर है ओ, और इस अपोजिट साइड के द्वारा जो सेंटर पे सेंटर एंगल बनेगा, अगर इस क्वाड्रिलेटरल का नाम हम लोग बच्चे ए बी सी डी रखिए, मान लीजिए ए बी सी डी क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, तो ए बी साइड के द्वारा एंगल सेंटर पे क्या बन रहा है, ओ बी, और सी डी साइड के द्वारा सेंटर पे एंगल क्या बन रहा है, सी ओ डी। उसी तरह से ए डी साइड के द्वारा सेंटर पे एंगल क्या बन रहा है, ए ओ डी, और इसी तरह से बी सी साइड के द्वारा सेंटर पे एंगल क्या बन रहा है, बी ओ सी। तो ये जो angle A O B plus angle C O D है ये 180 होगा, या angle B O C plus angle A O D 180 होगा। क्वेश्चन का लैंग्वेज को समझिए, क्वेश्चन का लैंग्वेज यही बोला, prove that, what we have to prove in this question, that opposite side of a quadrilateral, this quadrilateral A B C D circumscribe a circle. मतलब सर्कमस्क्राइब का मतलब हुआ बाहर, कौन बाहर है, क्वाड्रिलेटरल, कौन अंदर है, circle. मतलब एक circle है, circle है जिसका बाहर एक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी है। ये circle के अंदर A B, B C, C D और ए डी, ये चारों साइड जो क्वाड्रिलेटरल का वो टेंजेंट का काम करेगा। ये इसका पॉइंट ऑफ कंटेक्ट होगा पी क्यू आर और एस, पॉइंट ऑफ कंटेक्ट। यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन वाला क्या बोला, अपोजिट साइड के द्वारा जो एंगल बना, angle A O B plus angle C O D, यही अपोजिट साइड है ना भाई, angle A O B plus angle C O D का सम 180 डिग्री, या दूसरा पेयर क्या बन सकता है, angle A O D plus angle B O C 180 degree. तो कोई एक हम दिखा देंगे angle A O B plus angle C O D 180, तो सिमिलरली लिख देंगे कि angle A O D plus angle B O C का सम 180 होगा, सप्लीमेंट्री होगा। देखिए बड़ा सिंपल है। तो जब सवाल प्रूव करना है तो उसमें सबसे पहले क्या लिखेंगे, गिवन लिखेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, गिवन। गिवन है circle सेंटर ओ और रेडियस आर, circle जिसका कि सेंटर ओ और रेडियस आर है, quadrilateral A B C D circumscribes, circumscribes the circle such that, इस तरह से है कि उसका चारों साइड किसका काम कर रहा है, टेंजेंट का काम कर रहा है। एस टी मतलब such that, such that all four sides are tangents and जिसका कि point of contact P O C R P Q R and S respectively है। यहां तक में कोई दिक्कत है क्या भैया? कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया हमारा गिवन डाटा। सवाल में, सवाल में जो क्वेश्चन वाला हमको दिया है बच्चे, उसको हम लोग गिवन डाटा करके लिख दिए कि एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर circle है, इस तरह से है क्वाड्रिलेटरल कि उसका चारों साइड किसका काम कर रहा है, सर टेंजेंट का काम कर रहा है। अगर टेंजेंट होगा तो उसका पॉइंट ऑफ कंटेक्ट भी होगा, जिसका कि नाम हम लोग पी क्यू आर एस रख दिए। तो हम लोग को क्या प्रूव करना है मोहन सर, अपने को ये प्रूव कर दीजिए ना, आप ये प्रूव कर दीजिए कि एंगल ए ओ बी, हाई वाला angle A O B plus angle C O D का सम कितने हो, 180 degree. Angle A O B plus angle C O D बराबर ए 180 डिग्री, या, या क्या, या दूसरा पेयर भी तो है अपोजिट साइड का, ए डी और बी सी, तो angle A O D plus angle B O C is also equal to 180 degree. ये दोनों चीज़ प्रूव करना है, एक चीज़ प्रूव करेंगे दूसरा दिखा देंगे, सवाल खत्म हो गया। सवाल में आप क्या करिए, खाली पॉइंट ऑफ कंटेक्ट से जो है ना, पॉइंट ऑफ कंटेक्ट से टेंजेंट को ज्वाइन कर दीजिए, चारों पॉइंट ऑफ कंटेक्ट से टेंजेंट को ज्वाइन कर दीजिए। तो कंस्ट्रक्शन हम लोग क्या किए, कंस्ट्रक्शन में क्या किए, join O P, O Q, O R and O S such that they are at P O C, जो कहाँ पे है, पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पे है। अब देखिए वही सवाल हो गया, अब ये वही फिगर हो गया। कौन सा फिगर, देखिए एक एक्सटर्नल पॉइंट है, एक्सटर्नल पॉइंट से ए पी और ए एस टेंजेंट होगा, तो ये ट्रायंगल जो है <coughs> और ये ट्रायंगल आपस में क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या होगा, बराबर होगा। वही थ्योरम बोले ना सब, जब हम थ्योरम का प्रूफ किए तो बताए थे ना। ये देखिए वही ट्रायंगल है, एक्सटर्नल पॉइंट ए से एपी टेंजेंट और एस टेंजेंट बराबर, ये दोनों ट्रायंगल का जब हम लोग प्रूफ किए थे ना लेंथ ऑफ टेंजेंट, तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट आता था। ये वाला सेंट्रल एंगल क्या होता, इक्वल। अगर ये एंगल को हम लोग थोड़ा देर के लिए क्या मान लें, एक्स मान लें, तो ये भी आपका एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। सिमिलरली देखिए डी एक एक्सटर्नल पॉइंट है, सिमिलरली डी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहां से डी एस और D R length of tangent equal होगा, तो ये वाला ट्रायंगल डी ओ आर और triangle D O S congruent होगा, तो सेंट्रल एंगल जो होगा ये इक्वल होगा। अगर ये वाई है तो ये भी वाई होगा। ठीक है बच्चे। सिमिलरली सी एक अनदर एक्सटर्नल पॉइंट है, टेंजेंट है, जहां से सी आर और डी की, सी आर और सी क्यू टेंजेंट है, हाई वाला ट्रायंगल सी ओ आर और सी ओ क्यू ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होगा। ये थ्योरम है, सेंट्रल एंगल से ये दोनों एंगल इक्वल होगा, ये वाला एंगल आपस में इक्वल। एक्स वाई जेड मान लीजिए तो इसको भी जेड मान लीजिए। अब देखिए अगेन बी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहां से बी पी, जहां से बी पी और बी क्यू टेंजेंट है तो दोनों इक्वल होगा। तो ये ट्रायंगल बी ओ पी और बी ओ क्यू कॉन्ग्रुएंट होने के कारण से थ्योरम से ये और ये एंगल जो है ना आपका इक्वल होगा। इसको डब्लू मान लीजिए तो इसको भी डब्लू मान लीजिए, मतलब चारों एंगल इक्वल हो गया। अब कुछ दिए यहाँ तक तो कर ही सकते हैं। और सेंट्रल एंगल कितना होता है किसी सेंटर के अराउंड, सारा एंगल का सम 360 होता है। तो यहाँ लिखेंगे प्रूफ में कौन सा एंगल, एंगल का नाम लिख दीजिए, angle A O P, angle A O P बराबर एंगल ए ओ पी किसके बराबर है, एंगल ए ओ एस बराबर एक्स, ये होगा। बाय थ्योरम डायरेक्ट सबको लिख देंगे। उसी तरह से एंगल कौन सा देखिए, D O S, angle D O S बराबर angle D O R, angle D O R बराबर क्या, वाई। उसी तरह से angle C O R, angle C O R बराबर angle C O C O Q बराबर जेड। उसी तरीका से, इसी तरीका से B O Q, angle B O Q बराबर कौन सा angle, angle B O P, angle B O P बराबर डब्लू। ये सब कहाँ से लिख देंगे, डायरेक्ट लिख देंगे बाय थ्योरम। कौन सा थ्योरम, थ्योरम का स्टेटमेंट याद है तो ठीक है, नहीं तो बाय थ्योरम लिख दीजिए। थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है, angle made by the tangents with the help of central, centre at the point of contact are equal, या डायरेक्ट बाय थ्योरम लिख दीजिए। ये कौन सा एंगल है, angle made by the, tangent point of contact with the radius, या डायरेक्ट आप थ्योरम लिखिए। 10.2 में भी यही थ्योरम है ना, 10.2 का ही थ्योरम है, उसके अंदर तीन सब थ्योरम है। मेन थ्योरम तो लेंथ ऑफ टेंजेंट है, लेकिन उसके अंदर ये वाला एंगल इक्वल और ये वाला एंगल इक्वल, तीन थ्योरम है, एक थ्योरम में तीन थ्योरम, जादूगर कंसेप्ट। बाय थ्योरम लिख दीजिए। अब कुछ भी नहीं है। अब इस सवाल का हम लोग पोस्टमार्टम कर देते हैं। अब देखिए इस सवाल में क्या है कि हम लोग को किसी भी पॉइंट के around sum of all angles, sum of all angles around a point is 360 degree. So इस पॉइंट के अराउंड सारे एंगल का सम 360 डिग्री। यहाँ पे कौन कौन एंगल है, x plus x, y plus y, z plus z, w plus w, मतलब two x, two x plus two y plus two z plus two W बराबर one three sixty degree. Two two common लेके बच्चे कॉमन कर लीजिए टू, तो यहाँ क्या बचेगा, x plus y plus z plus W बराबर थ्री सिक्सटी। बेचारा दो से कट जाएगा एक सौ अस्सी बार में, तो x plus y plus z plus W बराबर हो गया एक सौ अस्सी। अब आपको देखिए एक बार x plus W, total angle x plus W को आप क्या लिख सकते हैं, angle A O B, x plus W plus Y plus Z को क्या लिख सकते हैं, सी ओ डी। एक साथ अरेंज कर लिए, वाई प्लस जेड को एक सौ अस्सी डिग्री लिख दिए। तो angle x plus W, angle x plus W का वैल्यू फिगर में देखिए, एक्स प्लस डब्लू किसके बराबर है, टोटल एंगल ए ओ बी है, टोटल एंगल ए ओ बी है, प्लस उसी तरह से एंगल वाई और जेड का सम टोटल कितना है, सी ओ डी है, एंगल सी ओ डी बराबर वन एट्टी डिग्री। या अगर हम लोग एक्स प्लस वाई लेते तो एक्स प्लस वाई लेते तो एक्स प्लस वाई को क्या लिख देते, ए ओ डी, और जेड प्लस डब्लू जो है, जेड प्लस डब्लू उसको क्या लिख देते फिगर से, जेड प्लस डब्लू को बी ओ सी, तो बात वही हो जाता। या एंगल ए ओ डी प्लस का एंगल बी ओ सी बराबर वन एट्टी डिग्री, यही प्रूव करना था। हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूफ। कुछ भी नहीं किए बच्चे, सवाल बहुत आसान था, सवाल में कुछ भी नहीं था। हम लोग ये कंसेप्ट लगा दिए कि ये जो टेंजेंट का एक्सटर्नल पॉइंट के द्वारा ये, ये वाला एंगल, ये एंगल तो इक्वल होगा, इस साथ साथ सेंटर पे जो एंगल बनेगा इक्वल होगा, इसको वाई तो इसको भी वाई। उसी तरह से ये ए टेंजेंट से एक्सटर्नल पॉइंट है, ये वाला सेंट्रल एंगल इक्वल होगा एक्स और एक्स। उसी तरीके से सी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहाँ से एंगल जेड तो जेड, बी एक एक्सटर्नल पॉइंट है जहाँ से टेंजेंट के सेंटर पे एंगल डब्ल्यू तो डब्ल्यू इक्वल होगा, तो हम लोग एक्स वाई जेड डब्ल्यू माने। आप कुछ भी मान सकते हैं, theta alpha beta gamma psi phi कुछ भी मान सकते हैं, ये डिपेंड कर रहा है आप पे, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये ओ एक पॉइंट है, किसी भी पॉइंट के अराउंड सारे एंगल का सम कितना होता है भैया, 360 होता है। तो क्या कितना कितना angle, X plus X, Y plus Y, Z plus Z, W plus W, two X plus two Y plus two Z plus two W बराबर three sixty, two taking common and two get cancel, three sixty one eighty, X plus Y plus Z plus W बराबर वन एट्टी। अब एक बार देखिए फिगर में एक्स प्लस वाई को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई को सर आप क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई को एंगल ए ओ डी लिख सकते हैं, इसलिए हम लोग इसको एंगल क्या लिख दिए, ए ओ डी लिख दिए। जेड प्लस डब्ल्यू देखिए फिगर में जेड प्लस डब्ल्यू को बी ओ सी लिख सकते हैं, इसलिए इसको बी ओ सी लिख दिए। तो angle A O D plus angle B O C one eighty degree हो गया। या इसी को अगर अरेंज कर लें, एक्स प्लस डब्ल्यू इसको ऐसे लिख सकते हैं, X plus W Y plus Z, तो एक्स प्लस डब्ल्यू को हम लोग एंगल ए ओ बी लिख सकते हैं, वाई प्लस जेड को एंगल सी ओ डी लिख सकते हैं। तो हम लोग को दोनों रिजल्ट लाना था, दोनों रिजल्ट हम लोग ले आए, सवाल में कुछ भी नहीं था। तो ये चैप्टर 11.10.2 का सवाल जो हम लोग circle का कर रहे थे वो चैप्टर आज हमारे बीच नहीं रहा। कंप्लीट हम लोग एक एक सवाल को डिस्कस किए। आप प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे तो आपको एक एक सवाल का एक अच्छे से प्लेलिस्ट मिलेगा, वेल डिग्निफाइड अरेंज रूप में मिलेगा। आप वहां से देख के हर सवाल को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं और हर सवाल अच्छा था, हमने उसको अच्छे से डिलीवर किया, आप उसको समझ गए होंगे। बार बार वीडियो को देखें और सवाल करें। circle एक बहुत ही आसान चैप्टर है, एग्जाम में आप इससे मार्क्स उठा ही सकते हैं। आपने इस सवाल को समझ गया और ये मोस्ट वीवीआई सवाल है, 13 नंबर का सवाल, एग्जाम में आने का चांसेस ज़्यादा बनता बच्चे, ठीक है। तो अब हमारे बीच circle चैप्टर नहीं रहा, circle जहाँ भी रहे इसके आत्मा को शांति मिले। ये हम लोग को बहुत सताया थोड़ा दिन के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग circle चैप्टर को ख़त्म कर चुके हैं। अब हम लोग जल्द ही नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, मीन मीडियन मोड स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग। मीन मीडियन मोड का कंसेप्ट पढ़ेंगे, फिर उस पर सवाल करेंगे, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो आप आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks, have a nice day, thank you for the watching the video.